Hello everyone, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। सो, आज की जो रीडिंग करने जा रहे हैं इसमें हम राशिफल चेक करेंगे। आपकी राशि के अनुसार कौन सी तीन घटनाएं हैं जो मई के महीने में आपके साथ होकर ही रहेंगी, उस एनर्जीज को हम चेक करेंगे। ध्यान रखना ये reading sun sign, moon sign, लग्न राशि, डेट ऑफ बर्थ, नाम के अनुसार किसी भी हिसाब से आप देख सकते हैं, क्योंकि ये tarot reading है, इसे आप जनरल रीडिंग कंसिडर करें। आप बस अपने राशि जिस पे भी आपका बिलीफ है कि ये राशि मुझे सूट करती है, आप उस अनुसार इसे देख सकते हैं, ठीक है। आपको एक चीज मैं समझा देती हूँ कि हो सकता है कि जो मेन ओवरऑल राशिफल है और ये जो तीन घटनाएं हैं वो दोनों डिफरेंट हो, क्योंकि जो क्योंकि जो रीडिंग होती है वो tarot के बेसिस पे होती है। जो tarot कार्ड्स निकलते हैं मैं उसके बेस पे रीड करती हूँ, मैं नक्षत्र के बेस पे रीड नहीं करती, ठीक है। सो, अगर आप लोगों को ये रीडिंग्स पसंद है, ये टॉपिक्स अच्छे लगते हैं, तो मस्त वाला लाइक जरूर चिपका दें और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर इसके बारे में बताएं, ताकि मैं हर महीने आप लोगों के लिए इस टॉपिक पर रीडिंग लाती रहूँ, ठीक है। सो, याद रखना एक और चीज, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं होती, थी था पे ध्यान ना दें। आपको अच्छे से पता है आप स्त्री हैं, पुरुष हैं, और जिनके बारे में मैं बात कर रही हूँ वो स्त्री हैं या पुरुष हैं, इसलिए कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना, सिर्फ एनर्जीज पे फोकस करना, ठीक है। ये राशिफल मई मंथ के लिए साल दो हज़ार चौबीस के लिए है, जिसमें हम देखेंगे तीन घटनाएं कौन सी है जो घटित होकर रहेंगी। करियर में हो सकती है, लव में हो सकती है, ओवरऑल कुछ भी घटनाएं हो सकती हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं एक और राशिफल आप लोग के लिए पोस्ट करूंगी जो डिटेल राशिफल होगा, जिसमें हम education, career, finance, love life सब चीजों को हम जो है चेक करेंगे। और इसके अलावा मैं लव राशिफल भी जो है आप लोगों के लिए डेफिनेटली पोस्ट करूंगी, वो अलग से नो कॉन्टैक्ट वालों के लिए या उन लोगों के लिए जो अपनी लाइफ में लव लाइफ को लेकर प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी रीडिंग को। सो अब हम करने जा रहे हैं कन्या राशि की रीडिंग, जिसमें हम देखेंगे मई के महीने में कौन सी तीन घटनाएं हैं जो कन्या राशि वालों के लिए घटित होकर रहेंगी। यूनिवर्स मुझे बताएं तीन वो घटनाएं जो कन्या राशि यानी कि वर्गो राशि वालों के लिए मई मंथ में साल दो हज़ार चौबीस में घटित होकर रहेंगी। Star, Eight of Cups, Seven of Cups. Okay, universe मुझे बताएं स्टार की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। Ten of Cups, Tower, King of cups. इस महीने सबसे पहली जो घटना मुझे आपके लिए दिखाई दे रही है वो है आपकी पॉजिटिविटी। आप इस महीने काफी ज्यादा पॉजिटिव रहेंगे, हर चीज में पॉजिटिविटी देखेंगे, पॉजिटिविटी सोचेंगे। यहाँ पर एनर्जी आपकी रिप्रेजेंट कर रही है कि आप अपने आप को काफी ज्यादा बेटर फील करेंगे इस महीने, काफी ज्यादा हैप्पी फील करेंगे। बहुत लंबे समय से आपको बहुत ज्यादा लो फील हुआ है, बहुत ज्यादा अनहैप्पी फील हुआ है, लाइफ जो है आपके हिसाब से वर्क नहीं कर रही थी, बट this time आपकी लाइफ में किसी तरीके के परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं। मैं आपकी लव लाइफ में स्पेशली काफी ज्यादा स्ट्रांगली ऐसा दिख रही हूँ कि कोई व्यक्ति आपको लव जो है कन्फेस करेंगे, अपना लव जो है आपके सामने एक्सप्रेस करेंगे। क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि आपकी अगर मैरिटल लाइफ में इश्यूज चल रहे थे तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो है कहीं ना कहीं कोशिश या इच्छा में रहेंगे जहाँ पे वो आपके साथ चाहेंगे कि पैचअप हो जाए। हालांकि मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि वो व्यक्ति आपको एकदम एकदम खुले दिल से सब कुछ बोल रहे हैं, बट कहीं ना कहीं आप उनकी बातों में, दबे शब्दों में ना बहुत सी चीजें सुन पाएंगे या समझ पाएंगे। इस तरीके की एनर्जी दिख रही है। परिवर्तन आपकी लाइफ में मुझे नजर आ रहा है, यहाँ पर लव दिखाई दे रहा है और ये लव उनके साथ है जिनके साथ आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं। ये पहली घटना आपकी लव रिलेटेड है जहां पर आप बहुत पॉजिटिव हैं, बहुत होपफुल हैं, हर चीज में पॉजिटिविटी सोच रहे हैं, फील कर रहे हैं। साथ ही साथ आपकी लाइफ में किसी तरीके का बैलेंस आता हुआ दिखाई दे रहा है और ये बैलेंस कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है कि आपकी लव लाइफ में आएगा। और उन लोगों के लिए जो लोग मैरिड हैं, मैरिड लोगों के लिए मुझे क्लियरली दिख रहा है कि संबंध में कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट होगा, आप दोनों एक दूसरे को समझेंगे और काफी सारी चीजें आप लोगों के लिए ब्यूटीफुल होंगी। इस टाइम फ्रेम में मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि सडनली आपके पार्टनर आपके प्रति रोमांटिक हो सकते हैं, सडनली बहुत ज्यादा रोमांटिक हो जाएंगे, सडनली आपको लगेगा कि वो बहुत ज्यादा आपके लिए लव एक्सप्रेस करते हुए नजर आ रहे हैं, बहुत ज्यादा अपना प्यार जो है आपके सामने रख रहे हैं। इस टाइम फ्रेम में घर परिवार में मुझे हैप्पीनेस आते हुई और सब कुछ बहुत बेहतर होता हुआ, बैलेंस होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो लव लाइफ में डेफिनेटली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपकी लाइफ में कुछ अनएक्सपेक्टेड चीजें हो सकती है जो आपके फेवर में वर्क करेंगी, पॉजिटिवली आपके लिए वर्क करेंगी। और यहाँ पर मुझे काफी स्ट्रांगली अगर आप सिंगल हैं तो एक अच्छा लव प्रपोजल भी आपके लिए आता हुआ दिखाई दे रहा है। ये लव प्रपोजल आपके लिए शादी का, कमिटमेंट का हो सकता है, ठीक है। ये उन लोगों के लिए जो सिंगल हैं, ठीक है, जो सिंगल हैं, जो शादी के लिए बहुत समय से ट्राई कर रहे हैं, उनको एक अच्छा प्रपोजल मिल सकता है, ठीक है। अब देख लेते हैं आप लोगों के लिए सेकंड घटना कौन सी होगी। यूनिवर्स मुझे पता है, एट ऑफ कप्स को क्लैरिफाई करें। Sun, fool, ace of pentacles, the world. Okay, यहाँ पर मुझे आपके लिए ट्रैवलिंग दिखाई दे रही है वेरी स्ट्रांगली। आप कहीं दूर ट्रैवल करने वाले हैं। सेकंड घटना आपके लिए ट्रैवलिंग रिप्रेजेंट कर रही है। ये ट्रैवलिंग आप अचानक से करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आप बहुत समय से इस ट्रैवलिंग को लेकर सोच रहे हैं और फाइनली आप जो है ट्रैवलिंग यानी कि घूमने फिरने को, और फाइनली इस महीने आप जो है घूमने के लिए तैयार हो जाएंगे। आप घूमना फिरना करेंगे, एंजॉय करेंगे, रिस्क लेंगे। कल आप आप कैसे कर रहे थे ना, कल तक आप बहुत सोच रहे थे कि यार कैसे पैसे बचाने हैं, पैसों पे फोकस करना है, सेविंग्स पे ध्यान देना है। अब आप ऐसे हो जाएंगे कि नहीं यार, जिसको जो भी होगा वो कल की कल देखी जाएगी, आज मुझे घूमना है, आज मुझे अपने आप पे फोकस करना है, मुझे खुश रहना है। इसलिए आप अपनी हैप्पीनेस पे फोकस करेंगे। आप में से कुछ लोगों के लिए बहुत स्ट्रांगली मुझे दिखाई दे रहा है कि आप बहुत समय से पेट लेना चाहते थे, तो इस महीने आप फाइनली पेट घर में लाएंगे। आपके घर में अचानक से अनएक्सपेक्टेडली घर पेट आ जाएगा। अनएक्सपेक्टेडली मैं कहूंगी उन लोगों के लिए रहेगा, आपके घर वालों के लिए रहेगा, पर आपके लिए तो आप पहले से ही प्लान करके बैठे हैं। ऐसी एनर्जी दिख रही है जहाँ पर पेट की एंट्री इस, इस घर में, आपके घर में हो सकता है। और पहले तक, अभी तक आप ये सोच रहे थे कि नहीं पापा क्या बोलेंगे, मम्मी क्या बोलेंगे, या वो नाराज हो जाएंगे, बट this time आप ऐसे हो जाएंगे कि नहीं यार ले लेते हैं, कल की कल देखी जाएगी, जो भी होगा देखा जाएगा, अभी मैं इतना सोचूंगी नहीं या सोचूंगा नहीं। और या तो चांसेस है कि घर से ही, मतलब बाहर से ही, रास्ते से ही कोई डॉग उठा कर ले आएंगे। तो ऐसी चांसेस बहुत स्ट्रॉन्ग है कि आपके घर में अचानक से कोई पेट आ सकता है इस महीने। और बहुत से लोगों के लिए मैंने कहा कि अचानक से आप ट्रैवल करेंगे और ये ट्रैवलिंग आपके लिए, आपकी पीस ऑफ माइंड के लिए होगी, जिस पे आप बहुत समय से सोच रहे थे और खर्च नहीं कर रहे थे, बट फाइनली आप सोचेंगे कि नहीं अब खर्चा किया जाए, कल की कल देखी जाएगी, ठीक है। तो पहली घटना जो है वो आपके होपफुल रहने की है, पॉजिटिविटी की है, जो रिप्रेजेंट करता है आपकी लाइफ में बेटरमेंट आएगी, फैमिली लाइफ बेहतर होगी और लव में कोई ऑफर मिल सकता है। यहाँ पर दूसरी घटना रिप्रेजेंट करती है कि आप ट्रैवल करेंगे या आपके घर में कोई पेट आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर हम तीसरी घटना पे फोकस करेंगे। सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करें। The moon, justice, four of swords. Okay, जो तीसरी घटना है वो आपके लिए पॉजिटिव नहीं है, थोड़ी सी नेगेटिव है। तीसरी घटना जो है वो ऐसी है कि जहाँ पे दिख रहा है कि आपकी लाइफ में आप बिना वजह बहुत भ्रमित रहेंगे या बिना वजह कोई भी धारणा बना लेंगे। यहाँ पर धारणाओं का मेरा मतलब है कि कोई कुछ नहीं भी बोल रहा होगा ना, तब भी आप उस चीज को लेकर बिना वजह ऑफेंड हो जाएंगे। किसी ने कोई मजाक किया तब भी आप ओवर रिएक्ट कर लेंगे। तो ऐसे चांसेस है कि बिना वजह ही आप कोई भी अंदर से ही माइंड में ऐसे सोच बना लेंगे कि हाँ इसका तो यही होगा या इसको तो मुझसे प्रॉब्लम होगी। एक तरीके की धारणाएं या इल्यूजन या भ्रमित दुनिया में आप डेफिनेटली इस महीने दिखाई दे रहे हैं। आप कहीं ना कहीं बिना वजह ही चीजों को ओवर थिंक करेंगे, ओवर थिंकिंग के चलते जिसके वजह से आपका मन भी खराब होगा और आप बहस में पड़ जाएंगे। यहाँ पर क्लियरली मुझे दिख रहा है कि बिना वजह की बहस आप कर बैठेंगे, वो बहस नो रीजन होगी, आप खुद को ही सही समझेंगे, आप ये बोलेंगे मैं सही हूँ, मैं राइट हूँ, मैं ये हूँ, सामने वाले की बात नहीं सुनेंगे, उन्हें समझने से इनकार कर लेंगे। तो ये तीसरी घटना जैसे कि मैंने आपको कहा पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव है। ये तीसरी घटना रिप्रेजेंट कर रही है कि आप बिना वजह ही ज्यादा दिमाग लगाएंगे, ज्यादा ओवर थिंकिंग करेंगे और बिना वजह ही लोगों को गलत साबित करेंगे, मतलब गलत समझ लेंगे। कोई कुछ गलत नहीं भी बोल रहा हो ना तब भी आपका थॉट थोड़ा सा रॉन्ग रहेगा। यहाँ पर ऐसे तो आपका माइंडसेट देखो बहुत पॉजिटिव है, पर यहाँ पर ना, यहाँ पर मुझे क्लियरली दिख रहा है कि आप अपने अपने लोगों के इर्द गिर्द में ही थोड़ी सी कंफ्यूजन जरूर, ये मंथ एंड में होने वाला है, ठीक है, ये मंथ स्टार्ट में होगा, ये मंथ एंड में होगा, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है मंथ स्टार्ट में तो आप बहुत होपफुल हो, पर मंथ एंड में ना आप थोड़े से ऐसे हो कि बिना वजह ही ख्याली पुलाव बना रहे हो और बिना वजह ही डिसाइड कर ले रहे हो कि ये तो ऐसा ही होगा या ये तो ऐसी होगी या तो इसको मुझसे प्रॉब्लम ही है। बहस करके बिना वजह सामने वाले का नंबर डिलीट करोगे, उसे ब्लॉक तक कर दोगे। तो ऐसे चांसेस बहुत आपकी तरफ से दिख रहा है कि आप बिना वजह आर्ग्यूमेंट करेंगे और सामने वाले को सुनने से भी इनकार कर लेंगे, सामने वाले को सोचेंगे कि यार इसे क्या मालूम मैं सही हूँ, मैं राइट हूँ। तो इस तरीके की एनर्जी बन जाएगी। ओवर थिंकिंग के चलते ये होगा आपके लिए, ओवर थिंकिंग के चलते होगा। और अगर आप लोगों के लिए कुछ लीगल प्रॉब्लम चल रही है तो मैं कहूँगी सावधानी से बात करो, चांसेस है कि वो केस आपके उलट में काम कर जाए, इसीलिए थोड़ा सा सोच समझ कर बात करो, आर्ग्यूमेंट अवॉइड करनी है आपको, ठीक है। कॉन्फिडेंट रहो, होपफुल रहो, पॉजिटिव रहो, चीजें अच्छी है, बट गुस्सा थोड़ा कम करो। गुस्से की वजह से आपके लिए नुकसान पैदा हो सकता है, ठीक है। यूनिवर्स मुझे बताए गाइडेंस क्या है कन्या राशि वालों के लिए, गाइडेंस क्या है मई के महीने के लिए, गाइडेंस दें। Ace of Swords, Page of Swords. Guidance है कि आपको थोड़ा लॉजिकल और थोड़ा प्रैक्टिकल होने की जरूरत है। यहाँ पे यूनिवर्स कह रहा है कि आपको जरूरत से ज्यादा है ना, यहाँ पर देखो ये ख्याली पुलाव की तरफ से ही मुझे लग रहा है ये आपके लिए आया है। एस ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी मतलब रियलिटी चेक, सामने रियलिटी देखो, रियलिटी से मुंह मत मोड़ो। आपको प्रैक्टिकल होने की जरूरत है, दिमाग से काम करने की जरूरत है। ओवर थिंकिंग या किसी के कहने पे मत आ जाओ, कोई रैंडम कुछ बोल रहा है तो बात पे मत आ जाओ, देखो सत्य क्या है, सत्य को समझने की कोशिश करो। यानी कि आप जो है ना बिना सोचे समझो कोई भी एक्शंस मत लो, एक्शन लेने ही है तो बी प्रैक्टिकल, बी लॉजिकल। कोई भी ऐसा रैंडम फैसला मत लो जिससे बाद में आपको अफसोस हो जाए, जिससे बाद में आपको लगे अरे ये मैंने क्या कर दिया। अब ये फॉर एन एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है, आप इसको अलग लेवल पे जैसे चाहे कंसिडर कर सकते हैं। आप ये समझ लो कि कोई व्यक्ति आपसे माफी मांग रहा है, आपसे सॉरी बोल रहा है, तो आप उसे माफ कर दे रहे हैं एकदम से एक झटके में। फिर अगले ही पल वो व्यक्ति कुछ नहीं भी कर रहा है ना, आपको बस सच में वो काम में बिजी है या थोड़े से ऑक्यूपाइड है और वो आपको ध्यान नहीं दे पा रहे, तो आप सोच रहे हैं अच्छा अब आ गया अपनी अपनी औकात पे, अब ये एटीट्यूड दे रहा है फिर से, या वो इसका वापस शुरू हो गया, और सामने वाले को बिना कुछ कहे ही आप नाराज हो जा रहे हैं, कोल्ड बिहेव कर रहे हैं। फिर वो व्यक्ति बोल रहे हैं कि क्या हो गया तुम्हें, तो आपका बिहेवियर ऐसा हो जा रहा है कि नहीं मुझे बात ही नहीं करनी, बिना वजह उनसे बहस कर रहे हैं, फिर उन्हें ब्लॉक भी कर रहे हैं। तो ये मत कीजिए। मतलब क्या हो रहा है ना कि आप एकदम से डिसाइड कर ले रहे हैं कि सामने वाले का ऐसा ही हुआ होगा। थोड़ा सा ना अंडरस्टैंडिंग बनने की जरूरत है, थोड़ा लॉजिकल, थोड़ा प्रैक्टिकल होने की जरूरत है, ठीक है। एग्रेशन या गुस्से को बेसिकली अगर कहूँ इन शॉर्ट थोड़ा अवॉइड करें इस महीने, ओके। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ढेर सारा प्यार दें। उसके अलावा अन्य कोई जानकारी अगर आप लोग चाहते हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही, मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखें, मुस्कुराते रहें। Bye, take care, Om Sai Ram.